हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी कॉमिक वर्ल्ड में, जहां पर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ blackest night का सेकंड पार्ट। और अगर आपने इससे पहले का एपिसोड नहीं देखा तो इस चैनल पर बनाई गई blackest night की प्लेलिस्ट पर जाकर आप इससे पहले के videos और आने वाले videos भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम देखते हैं ब्लैक हैंड के हाथ में ब्रूस वेन की स्कल थी और वो कह रहा था कुछ चीज़ें मौत से भी बदतर होती है, जैसे कि मैं। और तब हम देखते हैं कि वो था space sector two eight one four Gotham City के ग्रेवयार्ड में, जहाँ पर थॉमस और मार्था when के साइड में ही एक अनमार्क ग्रेव थी जो कि थी ब्रूस की। और उसका स्कल हाथ में लिए वो कह रहा था, मैंने सुना था, मैंने तुम्हें डीप स्पेस से सुना था और तुम भूखे थे। मेरे पिताजी ने कहा था कि सब लोग मरेंगे विलियम्स, और वो सही भी थे। और तब हम देखते हैं स्पेस सेक्टर ट्रिपल सिक्स, जहाँ पर हमें सिर्फ एक लैंटर्न दिखती है जो कि ब्लैक कलर की थी। और वो कहते थे कि डेथ ही ऐसी चीज़ है जो कि तुम यूनिवर्स में काउंट कर सकते हो। तो मैंने उनका पॉइंट प्रूव करने के लिए उन्हें मार दिया। डेथ से कोई भी छुप नहीं सकता, क्योंकि पावरफुल हो या फिर वीक, पसंदीदा हो या फिर नापसंद, कोई भी डेथ से छुप नहीं सकता, कोई भी उससे भाग नहीं सकता, तुम भी नहीं। और तब हम देखते हैं कि वहाँ पर सारी जगह ब्लैक रिंग्स एक एक करके फैलने लगी थी। और वही दूसरी तरफ ब्लैक हैंड ब्रूस वेन का स्कल अपने हाथ में लिए अपनी जीभ से उसे लिक कर रहा था। दूसरी तरफ हम देखते हैं उसके चौबीस आवर्स बाद कोस्ट सिटी में, जहाँ पर हेल जॉर्डन के साथ उसके दोस्त यानी कि जॉन, काइल रैनर और काय गार्डनर आ गए थे। और वो तीनों ही अपना जश्न मना रहे थे क्योंकि उन्होंने कोस्ट सिटी फिर से रिबिल्ड कर दी थी। और उस रिबिल्ड के मौके पर हेल जॉर्डन सबको बताता है कि उनके हाथों से कितनी गलतियां हुई थी, जिसमें एक गलती वो थी जो कि जॉन ने महीने पहले मिस्टेक से एक प्लेनेट को बचाने के बजाय उस प्लेनेट को ही तबाह कर दिया था। और काइल की गर्लफ्रेंड एलेक्स मर्डर करके एक फ्रिज में पाई गई और काइल जिससे प्यार करता था वो भी मारी जा चुकी थी। यहाँ पर वो सभी कोस्ट सिटी के फिर से बनने का जश्न मनाने के बाद वो सभी लोग अपने अपनी डेस्टिनेशन की तरफ चले जाते हैं। और दूसरी तरफ हम देखते हैं पीटर्सबर्ग में, जहाँ पर रॉनी रेमंड यानी कि फायरस्टॉर्म की ग्रेव वहीं पर थी, जहाँ पर प्रोफेसर स्टेन से जेन कह रही थी कि क्या आपके लिए रेमंड इतना मायने रखता था कि वो आपके सिर्फ एक हाफ इक्वेशन के बजाय आपके लिए कुछ ज्यादा था। इस पर वो कहते हैं वो सिर्फ एक इक्वेशन का आधा भाग नहीं बल्कि मेरे लिए मेरे बेटे जैसा था और ये तुम कभी नहीं समझ पाओगे। इस पर जेन कहती है अगर वो नहीं तो मैं फायरस्टॉर्म बनने के लिए तैयार हूँ, लेकिन कुछ ना कहते हुए प्रोफेसर वहां से चले जाते हैं। जिस पर जेसन उसे समझाता है कि ऐसा फिर कभी प्रोफेसर के सामने मत कहना। जिस पर वो कहती है लेकिन मुझे फिर भी लगता है कि हमें यहाँ पर टॉक्सिसिटी लेवल चेक करानी चाहिए क्योंकि अभी बारिश हो रही है और यहाँ के पूरे ट्रीज और ग्रास जल चुके हैं।
और यही हालत थी बाकी सब जगह पर। सेंट्रल सिटी में जहाँ पर रोड्स का एक हिडन ग्रेवयार्ड था और वहीं पर शिकागो में एक ग्रेवयार्ड में ब्लू बीटल के दोस्त वहां पर उसके ग्रेव्स पर फूल चढ़ाने आए थे। और मेट्रोपोलिस में वैलाला सेमेट्री में हालात इससे कुछ अलग नहीं थे। दूसरी तरफ एमनेस्टी बे में जहाँ पर एक्वामैन की ग्रेव थी, जहाँ पर मेरा को एक अटलांटियन समझा रहा था कि सी के किंग की ग्रेव यहाँ पर रखना ठीक नहीं है, उसे उसके असली जगह पर होना चाहिए जहाँ पर बाकी लोगों की ग्रेव है और वो उन्हीं के साथ वहीं पर फिट बैठेगा और हमारे लिए भी ये अच्छा होगा। लेकिन मेरा उसकी बात ना मानते हुए वो ग्रेव वहीं पर रहने देती है। और दूसरी तरफ हम देखते हैं गौतम सिटी के ग्रेवयार्ड में ब्रूस वेन का बटलर वहां पर अपने मास्टर के ग्रेव पर फूल चढ़ाने आया था, लेकिन वो देखता है कि वहां पर ब्रूस वेन की ग्रेव खुदी हुई थी और ये देखते ही उसके होश उड़ जाते हैं। दूसरी तरफ वॉशिंगटन डी सी में जस्टिस लीग ऑफ अमेरिका के हेडक्वार्टर में बैरी एलन और ग्रीन लैंटर्न ढूंढ रहे थे रॉज का हिडन ग्रेवयार्ड और वहीं पर ग्रीन लैंटर्न डिक ग्रेसन का एक एग्जाम्पल देकर कहता है, ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल था सिक और ट्विस्टेड सिचुएशंस का जो कि तुम्हारे पास स्पीड फोर्स ना होने के बाद होगी। जिस पर वो कहता है, तुम्हारी ये बातें मुझे गिल्टी महसूस करा रही है। बैटमैन, एक्वामैन, मार्शियन मैनहंटर के मरने के बाद अब किसकी बारी है, बताओ मुझे, तुम जानते हो हाल, फिर भी तुम मुझे बता नहीं रहे। जिस पर वो अपने रिंग के मदद से एक प्रोजेक्शन प्रोजेक्ट करता है और वहां पर हम देखते हैं कि जस्टिस लीग के सारे मेंबर्स उसमें थे और उनमें से वो फायरस्टॉर्म और राल्फ और सू को दिखाकर कहता है कि अब इनकी बारी है। दूसरी तरफ टॉन चैट म्यूजियम में हॉकमैन हॉकगर्ल को ये समझा रहा था कि तुम्हें यहाँ आने की जरूरत नहीं है, मैं किसी वजह से यहाँ पर हूँ और तुम यहाँ आकर अपनी और मेरी मुसीबत मत बढ़ाओ। लेकिन हॉकगर्ल उसके सामने पहुंच जाती है और वो उसे समझा रही थी कि जो कुछ भी हुआ उसमें ना ही तुम्हारी और ना ही किसी और की गलती है और जेन के साथ जो हुआ वो तुम टाल नहीं सकते। जिस पर वो समझा रहा था कि मेरे और तुम्हारी तरह वो अपने अगले जन्म में नहीं जा सकती, ये तुम भी जानती हो। लेकिन फिर भी हॉकगर्ल उसे समझाने की कोशिश कर रही थी कि ऐसा करना सही नहीं है। दूसरी तरफ हम देखते हैं ग्रीन लैंटर्न उसे बता रहा था कि इस सब की शुरुआत कहाँ से और कैसे हुई। तब हम देखते हैं कि Lantern corps में आपस में लड़ाई चल रही थी और सारे गार्डियंस ये सब देख रहे थे और वो उसे देख ही रहे थे कि तभी वो ये नोटिस करते हैं कि पूरे यूनिवर्स में एक शेडो मूव कर रही है और तभी green lantern corps ये देखती है कि वहां पर ब्लैक रिंग्स आ रही है और कुछ ग्रीन लैंटर्न उन्हें बताते हैं कि वो हमारे कंस्ट्रक्ट किए हुए शील्ड्स को ऐसे तोड़ रही है जैसे कि वो टिश्यू पेपर हो। और इससे पहले कि गैंथट और बाकी के गार्डियंस ब्लैकआउट के लिए किसी को बुला पाते, वहीं पर खड़ा एक गार्डियन उन सब पर हमला कर देता है और कुछ green lantern corps के मेंबर्स पर वो ब्लैक रिंग्स अपना कब्जा जमाते हुए आगे बढ़ती है। और आगे हम देखते हैं कि गौतम सिटी में ग्रीन लैंटर्न और फ्लैश ये बातें कर रहे थे, वो ब्रूस की स्कल लेकर कहा गया, जिस पर फ्लैश उससे पूछता है, मेरे ख्याल से क्वेश्चन ये होना चाहिए कि उसे कैसे पता कि वो यहीं पर दफन है और उसे ये कैसे पता कि ब्रूस ही बैटमैन है।
और बाकी जस्टिस लीग के मेंबर्स जहाँ पर दफन थे वहाँ पर वो सारी ब्लैक रिंग्स पहुंच चुकी थी और वो उन सबको बारी बारी से जिंदा कर रही थी। और तब हम देखते हैं green lantern corps के सामने सारे बचे हुए Lantern corps अब ब्लैक लैंटर्न बन चुके थे। और वही दूसरी तरफ गॉथम सिटी में जहाँ पर ग्रीन लैंटर्न और फ्लैश थे वहाँ पर उन्हें अपने सामने खड़ा दिखता है मार्शियन मैनहंटर, जो कि अब बन चुका था black lantern corps का एक ऑफिसर। और वो कह रहा था तुम दोनों अब मरोगे। दूसरी तरफ म्यूजियम में हॉकमैन और हॉकगर्ल दोनों ही बहस कर रहे थे। तभी कोई वहाँ के हथियार उठाकर हॉकगर्ल पर वार करता है और तब हम देखते हैं कि वो राल्फ और सूजन थे, जहाँ पर राल्फ हॉकमैन से कह रहा था हॉकगर्ल तुम्हें समझाने इसलिए आई थी क्योंकि वो तुमसे हेट करती है, उसे तुम्हारी चिंता नहीं बल्कि तुमसे इतनी हेट है कि वो तुम्हें मरते हुए देखना चाहती है। और मरते हुए भी हॉकगर्ल उसे ये बताती है कि ये सच नहीं है, मुझे तुम्हारी चिंता है, इस वजह से मैं यहाँ पर आई थी। और जब हॉकमैन हॉकगर्ल को मरते हुए देखता है तो वो गुस्से में राल्फ की तरफ बढ़ता है, लेकिन वो उसे ही मार देता है और उन दोनों का ही दिल निकालकर वो अपने पावर गेन करने लगते हैं। तभी वहां पर ब्लैक हैंड आ जाता है और कहता है तुम इससे बच नहीं सकते, तुम इससे इस बार तो नहीं बच सकते क्योंकि डेथ सब कुछ कंज्यूम कर लेती है, सब कुछ अपने कब्जे में कर लेती है और आखिरकार इस यूनिवर्स में शांति कायम होगी। और अब कार्टर हॉल और कैंट्रा सॉन्डर्स जो कि अर्थ से है वो अब फिर से जिंदा होंगे। इसी के साथ ये वीडियो यही पर खत्म होता है। तो आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you friends, enjoy the life, धन्यवाद और जय हिंद।